आपको कंप्लीट सीटें जो एक सौ निन्यानवे सीटें यहाँ से कौन जीता है एक एक करके बता देता हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं खानपुर से, कांग्रेस से, इंडियन नेशनल कांग्रेस से सुरेश गुजर ने चुनाव जीता है और इन्होंने 8,425 वोटों से चुनाव जीता है। निकटतम प्रतिद्वंदी रहे हैं नरेंद्र नागर। इसके बाद बात करते हैं दूसरा नीम का थाना, यहाँ से कांग्रेस से ही चुनाव जीता है इन, और ये चुनाव जीता है सुरेश मोदी ने, तैंतीस हज़ार नब्बे वोटों से चुनाव जीते हैं। इसके बाद में मेड़ता की बात कर लेते हैं। मेड़ता से लक्ष्मण राम हैं, इन्होंने सत्रह हज़ार पाँच सौ पंद्रह वोटों से चुनाव जीता है। ये बीजेपी के हैं लक्ष्मण राम और वही उपविजेता यहाँ से कांग्रेस रही है। मेड़ता की बात कर लेते हैं। मेड़ता के बाद में सीधे ही हम आ जाते हैं डूंगरपुर पर। इस बार आपको थोड़ी बेटर आवाज़ मिल पाएगी। धन्यवाद सर, धन्यवाद आप भी लाइव में जुड़े इसके लिए। राधे गोविंद सर भी हैं हमारे साथ कनाडा से इस वक्त। और डूंगरपुर से गणेश घोरा हैं, कांग्रेस से ये उन्नीस हज़ार तिरपन वोटों से चुनाव जीत गए हैं। डूंगरपुर के बाद में बात करते हैं बीकानेर वेस्ट से। बीकानेर वेस्ट से भारतीय जनता पार्टी के जेठानंद व्यास हैं, बीस हज़ार एक सौ चौरानवे वोटों से चुनाव जीते हैं और इन्होंने बीडी कल्ला को हराया है। और बीडी कल्ला को हराना अपने आप में बड़ी बात है। मंत्री, कांग्रेस सरकार में मंत्री थे बीडी कल्ला। चलिए इसके बाद में बीकानेर वेस्ट के बाद में हम आ जाते हैं सीधे फलोदी पर। फलोदी से भारतीय जनता पार्टी से पबा राम विश्नोई हैं, ये दस हज़ार सात सौ चौरासी वोटों से चुनाव जीत गए हैं और दूसरे नंबर पर रहे हैं कांग्रेस के प्रकाश चंद्र छनगानी, ये हैं दूसरे नंबर पर। इसके बाद बात करते हैं फलोदी के बाद में हम शाहपुरा से। तो शाहपुरा से बात करें तो यहाँ पर महेश यादव चुनाव जीते हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस से चौंसठ हज़ार नौ सौ आठ वोटों से चुनाव जीते हैं। सेकंड नंबर पर निर्दलीय यहाँ पर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के उपेन्द्र यादव, यहाँ पर तीसरे नंबर पर रहे हैं। शाहपुरा के बाद में अगर हम बात करें नोहार और तो नोहार से अमित चाहन चाचन है, अमित चाचन है, आठ सौ पचानवे वोटों से अभी लीड कर रहे हैं। आ, क्योंकि अभी डिक्लेयर नहीं किया क्योंकि ये थोड़ा सा कम मार्जिन है, तो शायद दोबारा से एक बार काउंटिंग चल रही है। इसके बाद में हम मांडलगढ़ से बात करते हैं तो यहाँ से गोपाल लाल शर्मा है बीजेपी से, आठ हज़ार एक सौ चौरानवे वोटों से चुनाव जीत गए हैं। मावली vidhansabha की बात करें तो कांग्रेस यहाँ से जीती है पंद्रह सौ सड़सठ वोटों से। मन इसके बाद में बात करते हैं मांडल की, तो मांडल से उदयलाल बहाड़िया बढ़ाना है, पैंतीस हज़ार आठ सौ अठहत्तर वोटों से चुनाव जीत गए हैं।
अजमेर नॉर्थ से वासुदेव देवनानी चुनाव जीते हैं बीजेपी से। सगवारा से शंकरलाल डेका चुनाव जीते हैं। उदयपुर से ताराचंद जैन बीजेपी से चुनाव जीते हैं। शंकरलाल डेका भी बीजेपी के हैं। और चौहटन से आदूराम मेघवाल हैं, वो आगे चल रहे हैं अभी। उदयपुर रूरल से फूलचंद मीणा चुनाव जीत चुके हैं। किशनगंज से ललित मीणा चुनाव जीत चुके हैं। पीलीबंगा से विनोद कुमार, कुशलगढ़ से ये विनोद कुमार कांग्रेस के हैं। कुशलगढ़ से रामीला कहाड़िया हैं, कांग्रेस से हैं। छबड़ा से प्रताप सिंह सिंघवी बीजेपी से हैं। दादू से डॉक्टर प्रेमचंद बेरवा हैं। इसके अलावा लक्ष्मणगढ़ से गोविंद सिंह डोटसरा चुनाव जीत चुके हैं, पहले पीछे चल रहे थे। सिरोही से ओटाराम देवासी हैं, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। मारवाड़ से केशाराम चौधरी बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। नदबई से जगत सिंह बीजेपी से हैं। लूनी से जोगाराम पटेल चुनाव जीत चुके हैं। लूनी से सॉरी लूनी से हैं जोगाराम पटेल। ब्यावर की बात करें तो शक्ति सिंह रेवत रावत हैं, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। चाकसू से रामअवतार बेरवा बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। प्रतापगढ़ से हेमंत मीणा बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। जहाजपुर से गोपीचंद मीणा है। जहाजपुर की सीट थोड़ा फंसी हुई थी मेरे हिसाब से, अभी फाइनल डिक्लेयर नहीं किया क्योंकि 580 वोटों का डिफरेंस है यहाँ पर, तो शायद अभी दोबारा से एक बार काउंटिंग हो रही है। आमेर से प्रशांत शर्मा चुनाव जीत चुके हैं और सतीश पूनिया यहाँ से चुनाव हार गए हैं। हाँ बिल्कुल सर, बिल्कुल। आ, कुछ कमेंट्स हैं, एक बार देख लेते हैं थोड़ा सा। हाँ चलिए, इसके बाद में अनूपगढ़ से शिमला देवी कांग्रेस से चुनाव जीत चुकी हैं। सूरतगढ़ से दुर्गाराम गेदार हैं, कांग्रेस से चुनाव जीत चुके हैं। रानीवाड़ा से रतन देवासी हैं, कांग्रेस से चुनाव जीत चुके हैं। लोहावत से गजेंद्र सिंह बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। आदर्श नगर से रफ़ीक खान हैं, कांग्रेस से चुनाव जीत चुके हैं। बंसूर से देवी सिंह शेखावत हैं, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। गुढ़ा मलाई से किशन कुमार के के बिश्नोई हैं, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। निवाई से राम सहाय वर्मा चुनाव जीत चुके हैं। हवा महल से बाल मुकुंद आचार्य पहले पीछे चल रहे थे शुरू से लगातार, लेकिन बाद में चुनाव जीत चुके हैं। आसिंद से बीजेपी से हैं ये बाल मुकुंद आचार्य। जब्बर सिंह सांखला हैं आसिंद से, ये बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। आ, बात करते हैं नसीराबाद की तो रामस्वरूप लांबा हैं, ये अभी लीड कर रहे हैं, फाइनल अभी यहाँ पर घोषित नहीं किया है, लेकिन घोषित ये चुनाव जीत चुके हैं। केशवराय पाटन से चुन्नीलाल कांग्रेस से चुनाव जीत चुके हैं, चुन्नीलाल सी एल प्रेमी ऐसे करके हैं। इसके बाद में बात करते हैं खंडेला तो सुभाष मील हैं, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। बेगून से डॉक्टर सुरेश धाकड़ हैं, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। झालरापाटन से vasundhara राजे, अगर vasundhara राजे की मैं आपको लीड बताता हूँ कितनी लीड से उन्होंने चुनाव जीता है, तो vasundhara राजे ने तिरपन हज़ार एक सौ तिरपन वोटों से चुनाव जीता है झालरापाटन से। लाडनू से मुकेश कुमार बीजेपी सॉरी कांग्रेस से चुनाव जीत चुके हैं। पिंडवाड़ू आबू, पिंडवारा आबू से समराम सामाराम है, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। महुआ से राजेंद्र बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। राजखेरा रोहित बोरा हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस से कांग्रेस से चुनाव जीत चुके हैं। श्री माधोपुर, ये श्री माधोपुर है, सवाई माधोपुर नहीं, यहाँ से जबर सिंह खारा हैं, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। रोडर रियोडर हैं, जगह मोतीराम हैं, कांग्रेस से चुनाव जीत चुके हैं। सिकराय से विक्रम बंसीवाल हैं, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। बाड़मेर से डॉक्टर प्रियंका चौधरी हैं, ये अभी फाइनल तो नहीं किया लेकिन ये चुनाव जीत चुकी हैं। प्रियंका चौधरी इंडिपेंडेंट थी यहाँ पर से और सेकंड नंबर पर इंडियन नेशनल कांग्रेस के यहाँ पर रहे हैं। इसके बाद में बसेरी से संजय कुमार कांग्रेस से चुनाव जीत चुके हैं। खैरवाड़ा से दयाराम परमार कांग्रेस से चुनाव जीत चुके हैं। विराटनगर से कुलदीप हैं, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। खंडार से जितेंद्र गोठवाल बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। भोपालगढ़ गीता बरवार हैं, कांग्रेस से चुनाव जीत चुकी हैं। धरियावाद से थावर चंद हैं, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। सहारा कुछ जगह है, सहारा या सहारा या सेहरा, लड्डूलाल पीतलिया हैं, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। कटुमर से रमेश खींची हैं, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। परबतसर से रामनिवास गवेरिया हैं, कांग्रेस से चुनाव जीत चुके हैं। गंगापुर से रामकेश हैं, कांग्रेस से चुनाव जीत चुके हैं। रामगंज मंडी से मदन दिलावर हैं, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। राम मदन दिलावर भी बड़े नेता हैं बीजेपी के। जैसलमेर से छोटी छोटू सिंह हैं, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। असपुर से उमेश मीणा है, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। भीम से हरि सिंह रावत हैं, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। गहरही से कैलाश चंद्र मीणा है, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। बद्री बड़ी सेदरी बड़ी सादरी गौतम कुमार है, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। झोटवाड़ा से राज्यवर्धन सिंह राठौड़ हैं, ये चुनाव जीत चुके हैं। पहले राज्यवर्धन सिंह राठौड़ शुरू में अगर बात करें तो लगातार पीछे चल रहे थे, बाद में पचास हज़ार वोटों से ज़्यादा से इन्होंने चुनाव जीत लिया है। दाता रामगढ़ से विजेंद्र सिंह हैं, कांग्रेस से चुनाव जीत चुके हैं। खींवसर से हनुमान बेनीवाल हैं। हालांकि अभी रिजल्ट फाउंड नहीं हुआ है, मतलब कंप्लीट नहीं किया, लेकिन बहुत ही कम मार्जिन से हनुमान बेनीवाल ऐसा लग रहा है कि चुनाव ये जीत जाएंगे। शायद हो सकता है दोबारा से रिकाउंटिंग हो रही हो। दो हज़ार उनसठ वोटों से घोषित किया गया है इन्हें विजेता अभी तक। और इसके अलावा खाजूवाला से डॉक्टर विश्वनाथ मेघवाल हैं, बीजेपी से चुनाव जीत चुके हैं। तो ये हनुमान बेनीवाल हैं, ये राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी आरएलपी और इसके एकमात्र ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि चुनाव जीते हैं, बाकी सभी चुनाव इसके हार गए हैं। तीसरे मोर्चे की बात हो रही थी, याद करो आपको हनुमान बेनीवाल की तरफ से, लेकिन वो खुद के ही जीतने के लाले यहाँ पर बढ़ रहे थे, लेकिन फाइनल में वो जीत ही गए। इसके बाद में खाजूवाला से बात करते हैं, डॉक्टर विश्वनाथ मेघवाल बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। लाडपुरा से कल्पना देवी बीजेपी से चुनाव जीत गई हैं। जोधपुर से अतुल भंसाली हैं, बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। सोजत से बात करें तो शोभा चौहान है, बीजेपी से चुनाव जीत गई हैं। किशनगढ़ से विकास चौधरी कांग्रेस से चुनाव जीत गए हैं। चौरासी से राजकुमार रावत हैं, यह है भारत आदिवासी पार्टी से चुनाव जीता है इन्होंने, राजकुमार रावत है ना। और देखिए यहाँ पर कौन है सेकंड पर देखते हैं, तो यहाँ पर बीजेपी सेकंड पर है और उनहत्तर हज़ार एक सौ छियासठ वोटों से बहुत बड़ी जीत यहाँ पर इन्होंने प्राप्त की है। कांग्रेस यहाँ तीसरे नंबर पर चली गई है और बड़े वोट के अंतर से चौरासी से जो है वो भारत आदिवासी पार्टी के जो कैंडिडेट थे वो चुनाव जीते हैं। इसके बाद में बात करते हैं गोगुंदा से तो प्रताप लाल भील हैं, बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। बहरोड से डॉक्टर जसवंत यादव हैं, बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। सपोटरा से हंसराज मीणा हैं, यहाँ पर जो है बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। सूरसागर से देवेंद्र जोशी हैं, बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। तारानगर का अभी रिजल्ट फाउंड नहीं हुआ है, नरेंद्र बुडानिया हैं जो कि बहुत ज़्यादा लीड ले रखे हैं। सीकर से बात करते हैं, एक बार देख लेते हैं कितनी लीड है इनके पास में, दस हज़ार तीन सौ पैंतालीस की लीड है। सीकर से बात करें राजेंद्र पारीक हैं, कांग्रेस से चुनाव जीत गए हैं। और इसके बाद में राय सिंह नगर हैं, सोहनलाल नायक कांग्रेस से चुनाव जीत गए हैं। कुंभलगढ़ से सुरेंद्र सिंह राठौड़ बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। चुरू की बात करें तो हरिलाल सहारन हैं, बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। भीलवाड़ा से अशोक कुमार कोठारी हैं, निर्दलीय चुनाव जीते हैं। और नगर जगह है कोई, यहाँ से जवाहर सिंह बेधम भारतीय बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। पुष्कर से सुरेश सिंह रावत हैं, बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। रामगढ़ से जुबैर खान हैं, कांग्रेस से चुनाव जीत गए हैं। बयाना से रितु बनावत हैं, निर्दलीय चुनाव जीती हैं। बयाना से भी निर्दलीय चुनाव जीता गया है। यहाँ पर रितु बनावत हैं और जो इन्होंने हराया है वो कांग्रेस वालों को हराया, कांग्रेस के हैं यहाँ पर अमर सिंह, वो दूसरे नंबर पर रहे हैं। वेयर से बात करें तो बहादुर सिंह अच्छे अंतर से रहे बयाना से, बहादुर सिंह चुनाव जीत गए हैं जो कि बीजेपी के हैं वेयर से। झाडोल से बाबूलाल कराड़ी हैं, बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। आहोर से चंदन सिंह राजपुरोहित हैं, बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। मसूदा से वीरेंद्र सिंह हैं, बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। इसके अलावा बात करें तो शेरगढ़ से बाबू सिंह राठौड़ हैं, ये भी बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। धौलपुर से बात करें तो शोभाराम कुशवाहा हैं, कांग्रेस चुनाव जीत गए हैं। भीनमाल से समरजीत सिंह हैं, कांग्रेस से चुनाव जीत गए हैं। किशनगढ़ बेस दीपचंद खेरिया हैं, यहाँ से कांग्रेस चुनाव जीत गए हैं। हनुमानगढ़ से बात करें तो गणेश राज बंसल हैं, इंडिपेंडेंट हैं, ये आगे चल रहे हैं, फाइनल डिसीजन नहीं किया है लेकिन ये चुनाव जीत जाएंगे, इंडिपेंडेंट हैं। नौ हज़ार छः सौ अड़सठ वोट से आगे चल रहे हैं तो आराम से चुनाव जीत जाएंगे, जीत ही गए हैं मान लीजिए। मालपुरा की बात करते हैं तो कन्हैया लाल हैं, बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। नागौर की बात करते हैं हरेंद्र मिर्धा हैं, कांग्रेस से चुनाव जीत गए हैं। अलवर रूरल की बात करते हैं टीकाराम जूली हैं, कांग्रेस से चुनाव जीत गए हैं। सरदारपुरा से Ashok gahlot, अभी फाइनल तो नहीं किया रिजल्ट डिक्लेयर, लेकिन Ashok gahlot चुनाव जीत गए हैं। अच्छी लीड तो नहीं ली उन्होंने लेकिन फिर भी सही है। चलो वल्लभ नगर की बात करते हैं तो उदयलाल दांगी हैं बीजेपी से, सॉरी चुनाव जीत गए हैं। पीपलदा चेतन पटेल कोलाना है, कांग्रेस से चुनाव जीत गए हैं। बारी जसवंत सिंह गुजर हैं, बहुजन समाज पार्टी से चुनाव जीते हैं। एकमात्र दो सीटें आई हैं जिनमें से एक सीट ये वाली है। सांचौर से जीवाराम चौधरी हैं, निर्दलीय चुनाव जीते हैं। कोटा उत्तर से शांतिलाल धारीवाल हैं जो कि चुनाव जीत गए हैं, लेकिन अंतर बहुत ही कम रहा है इनका भी, चौबीस सौ छियासी वोटों से ये चुनाव जीते हैं शांतिलाल धारीवाल। इसके बाद में बात करते हैं सिविल लाइंस की, तो गोपाल शर्मा बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं, शांतिलाल धारीवाल कांग्रेस के थे। चोमू से बात करते हैं, डॉक्टर शिखा मील बरारा बलारा बराला है, कांग्रेस से चुनाव जीत गई हैं। टोडा भीम से घनश्याम है, कांग्रेस से चुनाव जीत गए हैं। पचपदरा से अरुण चौधरी हैं, भारतीय जनता पार्टी से चुनाव जीत गए हैं। जमुआ रामगढ़ से महेंद्र पाल मीणा है, बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। किशनपोल से अमीन कागजी हैं, चुनाव जीत गए हैं कांग्रेस से। चित्तौड़गढ़ से चंदन सिंह चौहान हैं, निर्दलीय चुनाव जीते हैं ये। हाँ, इसके बाद में बात करते हैं संगारिया की, तो अभिमन्यु हैं, कांग्रेस से चुनाव जीत गए हैं। उदयपुर वाटी से भगवान राम सैनी हैं, ये चुनाव जीत गए हैं कांग्रेस से। डेगाना से अजय सिंह बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। अटरू बारह से, देखिए बारह अटरू भी बड़ी सीट थी और यहाँ पर राधेश्याम बैरवा हैं, बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं और पानाचंद मेघवाल यहाँ पर चुनाव हार गए हैं बारह अटरू से। कोलायत की बात करते हैं तो अंशुमान सिंह भाटी हैं, बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। ओसिया से भैराराम चौधरी जो है वो चुनाव जीत गए हैं और यहाँ पर बड़ी नेता थी कांग्रेस की दिव्या मदेरणा चुनाव हार गई हैं अट्ठाईस सौ सात वोटों से। शाहपुरा से बात कर लेते हैं, लालाराम बैरवा हैं, बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। डीडवाना से यूनिस खान निर्दलीय थे और चुनाव यूनिस खान जीत गए हैं तेईस सौ बानवे वोटों से। बेटू बेतू जगह है बेतू, यहाँ से हरीश चौधरी कांग्रेस से चुनाव जीत गए हैं बेतू से। मकराना से जाकिर हुसैन गेसावत हैं, कांग्रेस से चुनाव जीत गए हैं। करौली से दर्शन सिंह है, बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। हिंडोली से अशोक चांदना कांग्रेस से चुनाव जीत गए हैं। अंता से कंवरलाल, देखिए अंता भी बड़ी सीट थी, अंता से कांग्रेस के जो प्रमुख उम्मीदवार थे प्रमोद जैन भाया, ये चुनाव हार गए हैं। बड़ी आ, एक बात है, प्रमोद जैन भाया बड़े और दबंग नेता थे कांग्रेस के, चुनाव हार गए हैं। कोटा साउथ से संदीप शर्मा चुनाव जीत गए हैं, बीजेपी से हैं। शियो से रविंद्र सिंह भाटी हैं, ये निर्दलीय हैं और इन्होंने निर्दलीय को ही हराया है। रविंद्र सिंह भाटी उनतालीस सौ पचास वोटों से चुनाव जीते हैं। यहाँ पर बीजेपी और कांग्रेस नहीं है, मतलब बाद में है। इसके बाद में सिवाना की बात करते हैं तो हमीर सिंह भयाल हैं, बीजेपी से चुनाव जीत गए हैं। भरतपुर से डॉक्टर सौरभ गर्ग चुनाव जीत गए हैं, राष्ट्रीय लोक दल से चुनाव जीते हैं ये। देवली उनियारा से हरिचंद्र मीणा चुनाव जीत गए हैं। पिलानी से प्रीतम सिंह काला चुनाव जीत गए हैं और कमन से नुकसम चुनाव जीत गए हैं। यहाँ पर कुछ चीज़ें जैसे कुछ जगह मिसिंग है, जैसे कि सवाई माधोपुर यहाँ से मिसिंग है, बामनवास मिसिंग है, तो बामनवास से इंदिरा मीणा चुनाव जीत गई हैं।
गंगापुर से रामकेश चुनाव जीत गए हैं, सवाई माधोपुर से किरोड़ीलाल मीणा चुनाव जीत चुके हैं। और बाकी जितनी भी डिटेल्स थी मैंने आपको देने की कोशिश की है और यहाँ पर ये कंप्लीट डिटेल्स जो है चल रही है पूरी की पूरी। और अभी तक 114 सीटें बीजेपी जीत चुकी है, एक सीट पर अभी आगे चल रही है। कांग्रेस अड़सठ सीटें जीत चुकी हैं और एक सीट पर आगे चल रही हैं। निर्दलीय आठ सीटें अब तक जीत चुके हैं और इसके अलावा जो अदर्स पार्टियां हैं वो कुल मिलाकर सात सीटें जीत चुकी हैं। इस प्रकार से बीजेपी ने सरकार यहाँ पर राजस्थान में बना ली है और खुद के दम पर बनाई है। याद कीजिए दो हज़ार आठ से दो हज़ार तेरह एक सौ बीस थी, फिर तेरह के बाद में अट्ठारह नहीं नहीं तेरह से अट्ठारह में तो एक सौ तिरसठ थी, उसके पहले थी दो हज़ार आठ से तो दो हज़ार तेरह साथ कांग्रेस थी, है ना। तो उस समय कांग्रेस अपने दम पर सरकार नहीं बना सकी थी। फिर अभी दो हज़ार अट्ठारह से दो हज़ार तेईस भी कांग्रेस अपने दम पर सरकार नहीं बना पाई। बीजेपी पहले भी एक सौ बीस थी vasundhara के समय, जब भी अपने दम पर सरकार थी, और इसके बाद में पिछली बार एक सौ तिरसठ थी vasundhara के समय, जब भी अपने दम पर ही थी, और इस बार फिर से लगातार तीसरी बार हो रही है बीजेपी जब अपने दम पर सरकार बना रही है, कोई भी आ, मदद किसी भी चीज़ की इनको लेने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। लेकिन अब बात यहाँ पर उठती है कि ये जो रिजल्ट्स आए हैं ये क्या संकेत देना चाहते हैं, क्या संकेत दे रहे हैं इसके बारे में, क्योंकि आज बरसात बहुत ज़्यादा है, कल हम बाहर जाकर लोगों से चर्चा करेंगे, बात करेंगे और जो भी लगेगा हम भी आपस में चर्चा करने की कोशिश करेंगे। अभी फाइनल निर्णय मैंने आपको बता दिए हैं, जहाँ जहाँ से भी जो जो जीते थे आप इस वीडियो को दोबारा से रिवर्स करके देख सकते हैं। सभी को जहाँ तक हो सका मैंने आपको बता दिया है। धन्यवाद लाइव में जुड़ने के लिए।